Hello guys, welcome back in the next lecture of GIT. आज का जो हमारा टॉपिक है वो है small intestine. Small intestine आज हम पढ़ेंगे क्योंकि कल हमने देखा था, कल हमने स्टमक देखा था। स्टमक की हमने ग्रॉस एनाटॉमी पढ़ी थी, फिर हमने इंटरनल स्ट्रक्चर पढ़े थे, उसके उसके पार्ट्स पढ़े थे, उसके रिलेशंस पढ़े थे, उसकी आर्टेरियल सप्लाई पढ़ी थी, वेनस सिस्टम पढ़ा था, लिम्फेटिक सिस्टम, नर्वस सिस्टम उसका पढ़ा था। तो वैसे ही आज हम पढ़ेंगे small intestine. तो मैं आपको ये डायग्राम दिखा रहा हूँ इसलिए ताकि आपको थोड़ा जनरल आइडिया हो जाए। सबसे पहले आपको दिख रहा होगा ये जो यहाँ तक हमारा है, ये वाला, ये डोम शेप्ड, ये हमारा स्टमक है। तो स्टमक के बाद हमारा कंटिन्यू होता है small intestine, यहाँ से कंटिन्यू small intestine होता है अप टू ileocaecal junction, यहाँ तक ileocaecal junction तक हमारा small intestine चलता है। तो पहला वाला जो हमारा small intestine है, आज हम यही कवर करने वाले हैं। तो हमारे जो small intestine है, small intestine के हमारे तीन टाइप्स होते हैं, यानी ये divided into three parts, three parts होते हैं इसके, तीन पार्ट्स में ये डिवाइड होता है। पहला जो वाला पार्ट होता है, ये जो पार्ट होता है यहाँ से लेकर यहाँ तक होता है ये, इसको हम कहते हैं duodenum. ये वाला हमारा पार्ट होता है duodenum, ये duodenum पार्ट होता है हमारा। उसके बाद हमारा jejunum होता है, क्या होता है, jejunum. उसके बाद हमारा ileum चलता है, फिर हमारा ileum चलता है आगे आगे। तो पहला वाला जो पार्ट है वो है हमारा duodenum, उसके बाद जो पार्ट है हमारा jejunum, उसके बाद जो है वो हमारा ileum है। तो jejunum और ileum में ज़्यादा फ़र्क नहीं है, इसलिए वो हम एक साथ पढ़ेंगे। लेकिन duodenum जो है, duodenum हमने अलग से पढ़ना होगा, duodenum हमने अलग से पढ़ना होगा। तो इसके बाद अगर हम बात करें, इसके बाद जो हमने पढ़ना है वो हम इसकी रिलेशंस भी पढ़ेंगे। इसकी ब्लड सप्लाई आपको दिख रही होगी, ये जो असल में डायग्राम है ये ब्लड सप्लाई की है। ये जो आपको दिख रहा है ये वाला, ये येलो मटेरियल, ये होता है हमारा मीजेंट्री, ये हमारा मीजेंट्री होता है। मतलब ये फोल्ड होता है किसका, पेरिटोनियम का, पेरिटोनियम का फोल्ड होता है जो कि हमारे small intestine को होल्ड करके रखता है। तो अब हम इसके बारे में आगे पढ़ेंगे पॉइंट वाइज। तो गाइज मैं आपको दिखा रहा हूँ अब, ये हमारा duodenum है, duodenum का पार्ट मैं आपको दिखा रहा हूँ। यहाँ से लेकर यहाँ तक हमारा duodenum होता है। हमारा duodenum के भी चार पार्ट्स होते हैं, पहला वाला, सेकंड, थर्ड और फोर्थ पार्ट होते हैं इसके। ये ऑलमोस्ट लंबर रीजन में होते हैं, लंबर रीजन में ये होता है।
ये हमारे ऑलमोस्ट एल वन फिर एल टू और एल थ्री के लेवल पे होता है। तो यहाँ पर इसके रिलेशंस हम अगर देखें तो पहला वाला जो पार्ट है इसके आगे से हमारा होता है गॉल ब्लैडर, लिवर और गॉल ब्लैडर होता है। उसके साथ नीचे आए तो ये देखो कोलान होता है, जो ट्रांसवर्स कोलान होता है वो होता है सेकंड पार्ट। फिर नीचे आए तो कॉइल्स ऑफ जिजुनम यहाँ पर इसको आगे से जाती है, ये थर्ड पार्ट हमारा होता है कॉइल्स ऑफ जिजुनम। फिर जो फोर्थ पार्ट आए उस पर हमारे अगर हम देखें तो ये देखो हमारे जो ये वेन्स और आर्टरी जाती है ये इसको आगे से जाती है। अगर हम इसकी एंटीरियर रिलेशन देखें तो लिवर होता है, ट्रांसवर्स कोलान होता है और कॉइल ऑफ जिजुनम होता है। अगर पोस्टीरियरली देखें सेकंड पार्ट की क्या क्या होता है, राइट किडनी होती है, इन्फीरियर वेना कावा होता है या राइट सियोस मेजर होता है। पहले वाले पार्ट के आगे है लिवर, गॉल ब्लैडर, आपको दिख रहा होगा ना यहाँ पर लिखा हुआ है ऊपर। अब हम देखेंगे इसके पॉइंट वाइज। तो गाइज आज हम बात करने हैं small intestine के बारे में। कल हमने अपना स्टमक ख़त्म किया था, small intestine पे हम आए हैं। तो पहले जो हम इसके जनरल पॉइंट्स देखेंगे वो ये है कि small intestine जो होता है ये एक्सटेंड्स फ्रॉम pylorus से ही शुरू होता है, जो पाइलोरिक स्फिंक्टर होता है वहाँ से शुरू होता है हमारा small intestine और अप टू ileocaecal junction पे एंड होता है। ileocecal जो जंक्शन होता है वहाँ पर एंड होता है। तो हमारा जो small intestine होता है ये कितना लंबा होता है, ऑलमोस्ट सिक्स मीटर्स ये लॉन्ग होता है, सिक्स मीटर्स लॉन्ग होता है। It structure is adapted for digestion and absorption. जो हमारा small intestine है इसका जो structure है वो ऐसा होता है कि इसमें digestion और absorption हो जाए, तो उसके लिए ये अडेप्टेड होता है। इसके बाद हम इसके parts की बात करें तो इसके तीन parts होते हैं जो मैंने आपको बताया था। पहला वाला जो पार्ट होता है वो duodenum होता है, सेकंड पार्ट इसका होता है jejunum और थर्ड पार्ट जो होता है वो ileum होता है। तो अब हम पार्ट वाइज इसको एलाबोरेट करके पढ़ेंगे। सबसे पहला वाला जो पार्ट है वो है हमारा duodenum. तो अब हम duodenum पहले पढ़ेंगे। Duodenum सबसे शॉर्टेस्ट होता है, शॉर्टेस्ट पार्ट होता है और वाइडेस्ट पार्ट होता है और मोस्ट फिक्स्ड पार्ट होता है। ये मतलब जो मीजेंट्री के साथ ही बंधा हुआ होता है, बंद होता है, तो ये मोस्ट फिक्स्ड पार्ट होता है। बाकी जो jejunum आप देखोगे, ileum देखोगे, वो आप मतलब मैक्सिमली वो फ्रीली होता है, लेकिन ये फिक्स्ड होता है, वो भी फिक्स्ड होता है, लेकिन उतना नहीं जितना ये होता है, ये मोस्टली फिक्स्ड होता है। तो इसके बाद अगर हम duodenum देखें, duodenum जो है ये ग्रीक वर्ड ड्यू डेका डेक्टोलोस से निकला है। जो ड्यू डेका डेक्टोलोस है ये उससे निकला है। ड्यू डेका डेक्टोलोस का मतलब क्या होता है, ट्वेल्व फिंगर्स होता है, उसका मतलब होता है ट्वेल्व फिंगर्स। तो duodenum has twelve fingers breadth, ten inches, twelve fingers almost ten inches होते हैं। या अगर हम ऐसे बात करें तो टेन इंचेस कितने होते हैं, twenty five, twenty five centimetre ये लॉन्ग होता है।
तो हमारा जो small intestine होता है या duodenum होता है, ये कितना होता है? ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर लॉन्ग होता है। इसके बाद ये जो आपको दिख रहा होगा ये डायग्राम, ये है हमारी duodenum की डायग्राम। यहाँ पर होता है हमारा पाइलोरिक स्फिंक्टर, यहाँ से ये शुरू होता है। देखो पहले जब शुरू होता है तो ऊपर की ओर जाता है। ये हमारी होती है L one level, lumbar first vertebra के लेवल में ये होता है। तो पहले ये ऊपर जाता है, देखो पहले ऊपर जाता है फिर नीचे आता है, फिर आगे जाता है, फिर और ऊपर जाता है, फिर ileum से, फिर ये jejunum से कंटिन्यू। तो it extends from pylorus to the duodenojejunal flexure. जो ड्यूडिनो जुजुनल फ्लेक्चर यहाँ पर होता है हमारा ड्यूडिनो जुजुनल फ्लेक्चर मतलब जहाँ से ये jejunum के साथ फिर कंटिन्यू होता है, वहाँ पर होता है हमारा ड्यूडिनो जुजुनल फ्लेक्चर। तो वहाँ तक ये होता है, कहाँ से? pylorus से ड्यूडिनो जुजुनल फ्लेक्चर तक। Closely related to head of pancreas. जो हेड ऑफ पैनक्रियाज होता है वो यहाँ पर होता है, इसके साथ हेड ऑफ पैनक्रियाज के साथ ये कंटिन्यू होता है। यहाँ पर head of continue head of pancreas होता है, मतलब पैनक्रियाज पूरा यहाँ पर होता है, पूरा पैनक्रियाज। इस ये जो शीश शेपड़ी बनाते हैं इसमें होता है हमारा पैनक्रियाज, यहाँ पर वो अपनी सिक्रीशन डालते हैं। तो वो हम आगे देखेंगे। पहले closely related to head of pancreas, retroperitoneal होता है ये, ये होता है रेट्रोपेरिटोनियल। रेट्रोपेरिटोनियल क्या होता है ये हम आगे पढ़ेंगे, फिर जब हम पेरिटोनियम की बात करेंगे तो वहाँ पर हम रेट्रोपेरिटोनियल भी पढ़ेंगे। तो पहले आप इतना याद रखो, ये रेट्रोपेरिटोनियल होता है, कहाँ पर होता है? एबो अम्बिलिकस, अम्बिलिकस के ऊपर होता है। जो अम्बिलिकस रीजन होता है उसके ऊपर होता है ये, oppose to the L one, L two and L three vertebra. जो एल वन, एल टू और एल थ्री वर्टिब्रा होते हैं उनके अपोजिट ये होता है। जैसे आपको दिख रहा है ये एल वन लेवल है, एल टू लेवल है, एल थ्री लेवल है, इसके अपोजिट में ये होता है। तो उसके बाद अगर हम इसके पार्ट्स देखेंगे, अब जो हमारा duodenum होता है, हमारा duodenum डिवाइड होता है चार पार्ट्स में। पहले हमारा small intestine थ्री पार्ट्स में था, duodenum, jejunum और ileum. अब हमारा जो duodenum है ये चार पार्ट्स में डिवाइड है। तो फर्स्ट पार्ट जो है उसको हम कहते हैं सुपीरियर पार्ट, सुपीरियर या फर्स्ट पार्ट इसे हम कहते हैं सुपीरियर पार्ट या फर्स्ट पार्ट। ये फाइव सेंटीमीटर लॉन्ग होता है। जो सुपीरियर पार्ट होता है या फर्स्ट पार्ट ये कितना होता है? फाइव सेंटीमीटर लॉन्ग होता है। इसके बाद जो दूसरा होता है वो हमारा होता है डिसेंडिंग, डिसेंडिंग पार्ट या ये वाला पार्ट, ये जो वन मैंने लिखा है ये हमारा होता है सुपीरियर पार्ट। फिर जो टू है ये हमारा होता है डिसेंडिंग पार्ट। फिर जो थ्री लिखा है मैंने ये होता है हमारा हॉरिजेंटल पार्ट। देखो ये हॉरिजेंटल है ना, हॉरिजेंटल पार्ट। फिर जो चौथा है फोर, ये थोड़ा असेंडिंग है तो ये असेंडिंग होता है या फोर्थ पार्ट हम इसी को कहते हैं। जो हमारा सुपीरियर पार्ट होता है ये फाइव सेंटीमीटर होता है।
ये वाला पार्ट जो है ये हमारा फाइव सेंटीमीटर होता है। फिर जो हमारा डिसेंडिंग पार्ट होता है वो होता है सेवन पॉइंट फाइव सेंटीमीटर। फिर जो हमारा ट्रांसवर्स या हॉरिजेंटल जिसे हम कहें हॉरिजेंटल या थर्ड पार्ट होता है टेन सेंटीमीटर होता है। उसी तरह जो हमारा असेंडिंग पार्ट होता है ये वाला पार्ट, ये हमारा कितना होता है टू पॉइंट फाइव सेंटीमीटर होता है, टू एंड हाफ सेंटीमीटर ये लंबा होता है। तो अब हम बात करेंगे हमारा जो सुपीरियर पार्ट था या फर्स्ट पार्ट था जो फाइव सेंटीमीटर लॉन्ग था, वो स्टार्ट कहाँ पर होता है? Begins at pylorus and passes upwards. मैंने आपको दिखाया था, थोड़ा ऊपर जाता है फिर बैकवर्ड्स और पीछे की जो ओर जाता है, and to the right to meet the second part at superior duodenal flexure. जो सुपीरियर ड्यूडेनल फ्लेक्चर होता है वहाँ पर वो सेकंड पार्ट कंटिन्यू होता है। जो सेकंड पार्ट होता है वो होता है हमारा डिसेंडिंग और सेकंड पार्ट जिसे हम कहते हैं, जो सेवन पॉइंट फाइव सेंटीमीटर होता है, तो वो कहाँ कहाँ पर शुरू होता है, जहाँ पर ये ख़त्म होता है, तो वो वहीं पर शुरू होता है, मतलब कहाँ पर सुपीरियर ड्यूडेनल फ्लेक्चर से ये स्टार्ट होता है और फिर नीचे जाता है up to L three level, L three level तक के नीचे जाता है and becomes continuous with third part at inferior duodenal flexure. ये भी रेट्रोपेरिटोनियल होता है। अब इन्फीरियर या जो सेकंड पार्ट होता है इसकी हम इन्फीरियर की बात करें, inferior of second part, second part की बात करें, अगर हम बात करें उसके इन्फीरियर क्या होता है, देखो about eight to ten centimetre distal from pylorus. Pylorus से कितना दूर होता है, eight to ten centimetre. There is an elevation called, there is an elevation called major duodenal papilla होता है। क्या होता है हमारा मेजर ड्यूडेनल पैपिला, ये एलिवेशन होती है जिसको हम कहते हैं मेजर ड्यूडेनल पैपिला। और जो हमारा हेपेटोपेनक्रियाटिक एम्प्यूला ऑफ वेटर होता है, हेपेटोपेनक्रियाटिक एम्प्यूला ऑफ वेटर जो होता है ओपन कहाँ पर होता है, सोमेटा पैपिला। जो इस पैपिला की ओपनिंग होती है वहीं पर ये ओपन हो जाता है। कौन, हमारा हेपेटोपेनक्रियाटिक एम्प्यूला जो है या एम्प्यूला ऑफ वेटर जिसे हम कहते हैं, ओपन कहाँ पर होता है, सोमेटा पैपिला, पैपिला में ही ये ओपन होता है। The papilla is guarded by a mucus, mucus membrane का फोल्ड होता है जिससे ये गार्डेड होता है हमारा पैपिला, उसको हम क्या कहते हैं, हुड ऑफ मॉन्क। तो हमारा हुड ऑफ मॉन्क क्या होता है, द पैपिला, जो ये हमारा पैपिला होता है ये गार्डेड होता है, इसकी जो ओपनिंग होती है वो म्यूकस मेम्ब्रेन, म्यूकस फोल्ड से गार्डेड होती है, मतलब इर्द गिर्द उसके होता है हमारा म्यूकस मेम्ब्रेन का फोल्ड, तो उसी को हम कहते हैं hood of Monk. Hood of Monk हम उसी को कहते हैं। हुड ऑफ मॉन्क अगर देखो तो ये जो क्रिश्चियंस होते हैं, क्रिश्चियंस के जो मतलब उनके जो मानने वाले होते हैं क्रिश्चियंस, तो जो उनके अपने बड़े स्कॉलर्स होते हैं उनमें आप देखोगे तो उनमें वो एक टोपी जैसी होती है, वो एक यूनिफॉर्म वैसी ही होती है, तो उसको हम कहते हैं हुड ऑफ मॉन्क, वैसे होता है यहाँ पर भी। तो अगर हम माइनर ड्यूडिनल पैपिला की बात करें, जो हमारा माइनर ड्यूडिनल पैपिला होता है ये प्रेजेंट कहाँ पर होता है? Six to eight centimetre distal to pylorus. ये सिक्स टू एट मतलब जो हमारा मेजर था उससे पहले ही ये आता है, ये होता है six to eight centimetre distal from pylorus, वो था एट टू टेन सेंटीमीटर, तो ये उससे पास में होता है। और वहाँ पर क्या होता है, जो हमारी एसेसरी पैनक्रियाटिक डक्ट होती है वो वहाँ पर ओपन होती है। एसेसरी पैनक्रियाटिक डक्ट अगर होगी, जो एसेसरी पैनक्रियाटिक डक्ट होती है ये हो भी सकती है नहीं भी हो सकती है। अगर होगी तो कहाँ पर ओपन होगी, तो ये ओपन कहाँ पर होती है, जो माइनर ड्यूडिनल पैपिला है वहाँ पर ओपन होती है। इसके बाद हम बात करेंगे जो हमारा हॉरिजेंटल है, हॉरिजेंटल और थर्ड पार्ट, इसकी बात करेंगे हम। ये कहाँ पर शुरू होता है, begins from inferior duodenal flexure to the right of lumbar three vertebra. जो लंबर थ्री वर्टिब्रा वहाँ की ओर, मतलब वहाँ पर ये राइट की ओर जाता है। By joining runs horizontally and ends by joining the fourth part. मतलब पहले ये नीचे आता है फिर राइट की ओर जाता है, हॉरिजेंटली ये राइट जाता है, फिर ये कहाँ से ये ज्वाइन होता है किसके साथ, जो फोर्थ पार्ट होता है उसके साथ। ये भी रेट्रोपेरिटोनियल होता है और फिक्स्ड पार्ट होता है, ये फिक्स्ड पार्ट होता है, रेट्रोपेरिटोनियल होता है ये। तो अब जो हमारा फोर्थ पार्ट है वो है असेंडिंग, असेंडिंग और फोर्थ पार्ट जिसे हम कहते हैं, ये कितना था, 2.5 सेंटीमीटर लॉन्ग था। It runs upwards, ये ऊपर जाता है to the left of aorta, left of aorta से ये ऊपर जाता है up to L two level तक ये ऊपर जाता है। It continues with jejunum, jejunum के साथ कंटिन्यू होता है एट ड्यूडेनो जुजुनल फ्लेक्सर पे। Here it is suspended by mesentery, यहाँ पर ये लटका हुआ होता है मेसेंट्री के साथ, एंड इज मोबाइल, और मोबाइल होता है यहाँ पर, मतलब यहाँ पर ये मूवमेंट करता है। It is related to the left kidney, it is related to the left kidney, जो लेफ्ट किडनी होती है उसके साथ होता है, और जो उसकी वेसल्स होती है और यूरेटर के साथ ये वहाँ पर रिलेट होता है, उनके साथ होता है। तो इसके बाद अगर हम रिलेशन की बात करें, रिलेशन ऑफ ड्यूडेनम रिलेशन की बात करें तो सबसे पहले हम अगर देखें तो एंटीरियरली अगर हम देखें, एंटीरियरली क्या होता है, जो फर्स्ट पार्ट होता है, फर्स्ट पार्ट के आगे क्या होता है हमारा लिवर होता है और गॉल ब्लैडर होता है, लिवर और गॉल ब्लैडर होता है फर्स्ट पार्ट के आगे। सेकंड पार्ट के आगे होता है हमारा ट्रांसवर्स कोलन, और जो थर्ड पार्ट होता है उसके आगे क्या होता है हमारा सुपीरियर मेसेंट्रिक वेसल होती है, जो सुपीरियर मेसेंट्रिक वेसल होती है ये उसके आगे होती है। तो पोस्टीरियरली अगर बात करें पीछे से क्या होता है हमारा ड्यूडेनम को, तो फर्स्ट पार्ट की बात करें जो फर्स्ट पार्ट के पीछे होता है गैस्ट्रोड्यूडेनल आर्टरी होती है, बाइल डक्ट होता है और पोर्टल वेन होती है। ये तीन होते हैं फर्स्ट पार्ट के पीछे। अब सेकंड पार्ट के पीछे क्या होता है, हमारे राइट किडनी होती है और यूरिटर होता है। सेकंड पार्ट के पीछे राइट किडनी होती है और हमारा यूरिटर होता है। अब थर्ड पार्ट की बात करें तो राइट एब्डोमिनल वेसल्स होती है, राइट एब्डोमिनल वेसल्स और इन्फीरियर वेना कावा और एब्डोमिनल आयोटा होता है। ये पीछे की ओर होता है, इन जो पार्ट्स होते हैं इन पार्ट्स के पीछे होता है ये। इसके बाद अगर हम आर्टेरियल सप्लाई की बात करें, इसकी अलग से आर्टेरियल सप्लाई हमने पढ़नी है, वेनस सप्लाई पढ़नी है। तो अगर हम आर्टेरियल सप्लाई की बात करें, फर्स्ट पार्ट को कौन सप्लाई करता है? फर्स्ट पार्ट को हमारी branches of gastric, right gastric artery supply करती है। फर्स्ट पार्ट को करती है branches of right gastric artery supply. तो सेकंड पार्ट की बात करें, इसको जो मेजर ड्यूडेनल पैपिला है वहाँ तक की बात अगर हम करें तो वहाँ तक कौन करता है? सुपीरियर पेनक्रियाटिको ड्यूडेनल आर्टरी वहाँ तक इसको सप्लाई करती है। जो सेकंड पार्ट है up to major duodenal papilla कौन करता है? सुपीरियर पेनक्रियाटिको ड्यूडेनल आर्टरी इसको वहाँ पर सप्लाई करती है। तो फिर जो नीचे वाला पार्ट रहता है duodenum का, उसको कौन करती है? हमारी इन्फीरियर पेनक्रियाटिको ड्यूडेनल आर्टरी उसको सप्लाई करती है। जो रेस्ट ऑफ duodenum है उसको हमारी इन्फीरियर पेनक्रियाटिको ड्यूडेनल आर्टरी सप्लाई करती है। तो इसके बाद अगर हम देखें तो इसके बाद अगर हम वेनस की बात करें, वेनस ड्रेनेज जो होती है तो कॉरस्पॉन्डिंग जो वेन्स होती है वो ड्रेन कर जाती है into superior mesenteric and portal vein में। Corresponding veins drains into superior mesenteric and portal vein. तो ये उतना कोई मसला नहीं है। अब नर्व सप्लाई इसमें हमने पढ़नी है। नर्व सप्लाई में अगर हम देखें सिंपैथेटिक नर्व फाइबर्स होते हैं, कहाँ से आते हैं वो? T nine T ten segment से। जो सिंपैथेटिक फाइबर्स होते हैं वो कहाँ से आते हैं? टी नाइन और टी टेन सेगमेंट से। और अगर पैरासिम्पैथेटिक फाइबर्स की बात करें तो वो वैगस नर्व के होते हैं। मतलब सिंपैथेटिक भी इसको सप्लाई करते हैं, पैरासिम्पैथेटिक भी सप्लाई करते हैं। जो सिंपैथेटिक होते हैं वो by T nine T ten segment से आते हैं और जो पैरासिम्पैथेटिक होती है वो होती है बाय वैगस नर्व। तो इसके बाद हमारा बच रहा है अब jejunum एंड ileum. इन दोनों को हम एक साथ ही पढ़ते हैं क्योंकि इन दोनों में उतनी कोई डिफरेंस नहीं है, जो डिफरेंस होगी वो हम देखेंगे फिर। तो जो jejunum और ileum होते हैं ये कॉइल्स होते हैं। Coils of jejunum and ileum are suspended by mesentery. देखो पहले ये मेजेंट्री के साथ लटके हुए होते हैं, मेजेंट्री से ये बंधे हुए होते हैं, सस्पेंडेड बाय मेजेंट्री। मेजेंट्री क्या होता है? Fan shaped fold of peritoneum. मैंने आपको बताया था, ये हम आगे पढ़ेंगे फिर जब मेजेंट्री, मेजेंट्री हम एक अलग आर्गन की हैसियत से पढ़ेंगे। मेजेंट्री पहले हम मानते थे ये ऐसे ही है, लेकिन अब ये आर्गन माना जाता है, मेजेंट्री को आर्गन माना जाता है। तो मेजेंट्री क्या होता है? Fan shaped fold of peritoneum होता है यहाँ पर। From posterior abdominal wall, एब्डोमिनल वॉल के साथ इसको बंधा रखता है ये। पीछे से ये पोस्ट एब्डोमिनल वॉल से ही आता है और हमारे jejunum और ileum के साथ अटैच होता है। They are freely movable, क्योंकि ये सिर्फ ऊपर से बंधे हुए हैं तो ये मूवमेंट करते रहते हैं, मतलब हिलते रहते हैं। Jejunum begins at duodenojejunal flexure. Jejunum begins at duodenojejunal flexure. जो duodenum और jejunum के दरमियान जो मतलब बॉर्डर है वहाँ पर उसे हम कहते हैं ड्यूडेनो जुजुनल फ्लेक्चर। तो वहाँ पर शुरू होता है हमारा jejunum. टुगेदर अगर इन दोनों की बात करें, इन दोनों की लंबाई जो होती है वो होती है almost five and half to six metres, almost six मान लो सिक्स मीटर्स ये भी होता है, जिसमें jejunum होता है टू फिफ्थ और ileum होता है थ्री फिफ्थ, मतलब ज़्यादा लंबा होता है हमारा ileum ही, जो jejunum होता है ये ileum से छोटा होता है। सबसे जो छोटा होता है वो हमारा होता है duodenum. Duodenum इन तीनों पार्ट्स में से सबसे छोटा था और सबसे लंबा है ileum. तो अगर हम हेड और नेक ऑफ पैनक्रियाज की बात करें तो वो इन्फीरियर होता है फर्स्ट पार्ट से, जो उसका फर्स्ट पार्ट होता है उससे इन्फीरियर होता है, मतलब उसके इन्फीरियर में होता है। और अगर सेकंड पार्ट की बात करें उसके मीडियल में होता है हेड एंड नेक का पैनक्रियाज। अगर थर्ड पार्ट की बात करें तो उसके सुपीरियर में होता है, थर्ड पार्ट के ऊपर से होता है हमारा हेड एंड नेक पैनक्रियाज का। तो जो कॉइल्स ऑफ jejunum होती है वो इन्फीरियर होती है थर्ड पार्ट से। Coils of jejunum lies inferior to third part. इसके बाद अगर हम बात करें there is no clear demarcation between jejunum and ileum. यहाँ पर को, यहाँ पर कोई क्लियर डिमार्केशन नहीं होती है बिटवीन jejunum and ileum. तो फिर हम कैसे कहते हैं ये jejunum है या ileum है, कैसे हमें पता चलता है? कुछ ग्रॉस फीचर्स होते हैं जो कि मैं यहाँ पर आपको दिखाऊंगा। देखो जैसे कि ये jejunum है और ये ileum है, ये jejunum है, ये ileum है। Jejunum क्या होता है? Jejunum ऑलमोस्ट एम्प्टी रहता है और जो ileum होता है वो लोडेड होता है, वो लोडेड होता है। इसका वाल जो है थिक होता है, jejunum का वाल थिक होता है, ileum का वाल थिन होता है। और यहाँ मतलब ये फुल्ली वेस्क्यूल वेस्कुलराइज्ड होता है, मतलब वेस्कुलरिटी इसमें होती है बहुत ज़्यादा, तो जिस वजह से ये रेड दिखता है, उसमें उतनी नहीं होती, वो पेल दिखता है। Coils in umbilical region, umbilical region में इसकी कॉइल्स पाए जाते हैं। Coils in hypogastrium and iliac fossa. Long and abundant villi होती है इसमें, लॉन्ग एंड एबंडेंट विलाई, उसमें क्या होती है, शॉर्ट एंड न्यूमरस विलाई होती है। तो ये कुछ पॉइंट्स है जिनकी वजह से हम इसको अलग अलग कर सकते हैं। तो इसके बाद हम बात करें arterial supply of jejunum and ileum, इन दोनों की एक साथ ही हम बात करेंगे। इनको कौन सप्लाई करता है? Branch of superior mesenteric artery जो branch of superior mesenteric artery होती है सुपीरियर मीजेंट्रिक आर्टरी की ब्रांच इनको सप्लाई करती है। जो सुपीरियर मीजेंट्रिक आर्टरी है, ये खुद ब्रांच है किसकी? आयोटा की। जो आयोटा की ब्रांच होती है, ये उसकी ब्रांच है खुद। जो सुपीरियर मीजेंट्रिक आर्टरी है, वो आयोटा की ब्रांच है। और जो सुपीरियर मीजेंट्रिक आर्टरी की ब्रांच होती है, वो इनको सप्लाई करती है। तो इसके बाद अगर हम नर्व सप्लाई की बात करें तो जो सुपीरियर मीजेंट्रिक प्लक्स होता है, वो ऑटोनॉमस होता है, ऑटोनॉमिक प्लक्स होता है। जो सुपीरियर मीजेंट्रिक प्लक्स होता है या ऑटोनॉमिक प्लक्स भी उसी को हम कहते हैं, उसमें क्या क्या होता है, सिंपैथेटिक फाइबर्स होते हैं, कहाँ से आते हैं वो? T nine T ten segment से। और जो पैरासिम्पैथेटिक फाइबर्स होते हैं, वो वैगस के होते हैं। तो इसको भी सिंपैथेटिक और पैरासिम्पैथेटिक दोनों है। सिंपैथेटिक कहाँ से है? T nine and T ten segment से। और अगर पैरासिम्पैथेटिक की बात करें तो वो वैगस नर्व के होते हैं। इसके बाद अगर हम लिम्फेटिक सिस्टम की बात करें, लिम्फेटिक ड्रेनेज जो इसका है, देखो इसका एक लिम्फेटिक ड्रेनेज थोड़ा सा अलग होता है, वो हमने पढ़ना है। Lymphatics in small intestine called lacteal. जो लैक्टेल्स होते हैं ये विलय में पाया जाता है और विलय small intestine में पाई जाती है। तो ये जो लैक्टेल्स है हम small intestine में ही पढ़ेंगे और कहीं पर ये नहीं होता। तो लैक्टेल्स क्या होता है? लैक्टेल्स होता है लैटिन वर्ड लैक्टिस, उससे निकला है। लैक्टिस का मतलब होता है मिल्क, मतलब वाइट। तो ये जो हमारा लैक्टेल्स होता है, lacteals empty their milk like fluid into a plexus of lymph vessels in the wall of jejunum and ileum. In the wall of jejunum and ileum में ये अपना लिम्फ डालते हैं। ये ज़्यादातर हमारा फैट एब्जॉर्प्शन में काम आता है। फैट एब्जॉर्प्शन लैक्टेल्स के थ्रू ही होता है। तो ये कहाँ पर डालते हैं? Wall of jejunum and ileum में। जो हमारे लिम्फ वेसल्स होते हैं वॉल ऑफ jejunum और ileum में, वहाँ पर डालते हैं। वहाँ से फिर किस में डालते हैं? वहाँ से फिर इन्फीरियर मीजेंट्रिक लिम्फ नोड होते हैं उसमें डालते हैं। और ultimately ultimately superior mesenteric lymph node में ये आ जाता है। पहले ये डालते थे कहाँ पर? जो लिम्फ वेसल्स थी वॉल ऑफ jejunum और ileum में। फिर वहाँ से कहाँ जाता है वो? इन्फीरियर मीजेंट्रिक लिम्फ नोड में। फिर वहाँ से अल्टीमेटली कहाँ जाता है? सुपीरियर मीजेंट्रिक लिम्फ नोड में। तो इसके बाद अगर हम देखेंगे तो फंक्शन देखेंगे small intestine की। small intestine की जो फंक्शंस होते हैं, देखो पहले ये एंड स्टेज होता है digestion का। digestion हमारे small intestine में ख़त्म हो जाती है, उसके बाद कोई digestion नहीं होती है और थोड़ी बहुत absorption भी यहाँ पर होती है। उसके बाद प्रोटेक्टिव फंक्शन होता है, जो म्यूकस एंटेरिकस होता है, जो हमारा सक्कस एंटेरिकस होता है उसमें म्यूकस होता है, जो कि हमारी जो स्टमक से हमारा एसिड एसिडिक फूड आता है उसको यहाँ पर न्यूट्रलाइज करता है, तो प्रोटेक्टिव भी होता है। वाटर बैलेंस में ये मदद करता है, ऑस्मोलैरिटी ये मेंटेन रखता है। उसके बाद हीमोपोइटिक फंक्शन भी इसकी होती है, क्योंकि जो विटामिन बी ट्वेल्व उसमें एब्जॉर्प्शन, उसकी एब्जॉर्प्शन, जो विटामिन बी ट्वेल्व की एब्जॉर्प्शन में हमारा कौन मदद करता है? इंट्रिंसिक फैक्टर। इंट्रिंसिक फैक्टर कहाँ से आते हैं? हमारे स्टमक से आते हैं, लेकिन यहाँ पर, यहाँ पर ये हमारे हीमोपोइटिक फंक्शन में भी मदद करता है। उसके बाद जो लास्ट वाली है वो है सिक्रीशन ऑफ सक्कस एंटेरिकस। देखो जो हमारे इंटेस्टाइनल जूसेस है उन्हीं को हम कहते हैं सक्कस एंटेरिकस। वो कहाँ से आते हैं? हमारे इंटेस्टाइनल जो ग्लैंड्स होते हैं वहीं से आता है। तो सक्कस एंटेरिकस कहाँ से आता है? हमारे small intestine से होता है। तो ये फंक्शन किसकी है? small intestine की। तो गाइज़ ये था हमारा आज का टॉपिक small intestine, जो कि ऑलमोस्ट हमने ख़त्म कर लिया है। वैसे हमने इसमें पढ़ना इतना ही होता है। इसके बाद अगर हम देखें तो large intestine हमारा बचता है, एनल कैनल बचती है, वो हम आने वाले कुछ दिनों में कवर करेंगे। उसके बाद डाइजेस्टिव ग्लैंड्स जो होते हैं वो हम पढ़ेंगे और हमारा डाइजेस्टिव सिस्टम कंप्लीट होगा। तो और दो तीन लेक्चर ऑलमोस्ट बनेंगे इस पर। तो thanks for watching the videos.